राश्पति बोल्सवनारो सबसे पहले मैं ब्रिक्स के सफल से इंचालन के लिए राश्पति पूतीन को बधाई देता हूँ आपके गाइडन्स और इनिशेटिव की वज़े से वैस्ट्विक महामारी के समय में भी ब्रिक्स अपनी गती को बरकरार रख पाया है अपनी बात आगे रखने से पहले मैं प्रस्रिदेंट रामा फोसा को जन्म दिवन्ष की शुबकामनाय देता हूँ एक्सलेंसीज इस साल के समीट का थीम ब्रिक्स पार्टनर्शीप फ्र ग्लोबल स्टेबिलिटी शेयर सिकुरिटी एंड इनोवेटिव ग्रोथ प्रासंगिक तो है ही किन्तु दूर दर्शी भी है विश्व में महत्वपूर्ट जीयो स्ट्राटेजिक बडलाव आ रहे हैं जिनका प्रभाव स्टेबिलिटी शिकुरिटी और ग्रोथ पर पढ़ना और पढ़ता रहेगा और इन तीनों ख्षेत्रों में ब्रिक्स की भूमी का एहम होगी एक्सलेंसीज इस वर्ष दूसरे विश्व यूद्ध की पच्चतरवी वर्षगांड पर हम वीर गती पाये साइनिकों को स्रधांजली देते हैं भारत से भी 2.5 मिलियन से अधिक भीर इस युद्ध में यूरोप, आफ्रिका और साउथिज एशिया जैसे कई फ्रंट्स पर सक्रिये थे इस वर्ष उनाइटेड नेशन्स की स्थापना की पच्चतरवी वर्षगांड भी है यूएन के एक संस्थापक सदस्य के रूप में भारत मल्टि लेटरिलिजम का द्रट समर्थक रहा है भारतिय संस्कृति में भी पूरे विश्व को एक परिवार की तरह माना गया है अता हमारे लिए यूएन जैसी संस्था का समर्थन स्वाभाविक था यूएन के मुल्यों के प्रती हमारा कमिटमेंट अडिग रहा है पीस कीपिंग आपरेशन्स में सबसे अधीक बीर सैनीक भारत नहीं खोये है किन्तु आज मल्टी लेटरल सिस्टीम एक संकट के दौर से गुजर रहा है ग्लोबल गवर्नस के समस्तानों की क्रेडिबिलिटी और इफेक्टिवनेस दोनों पर ही सवाल उठ रहे हैं इसका प्रमुक कारण यह है कि इन में समय के साथ उचीत बढ़लाव नहीं आया यह अभी भी पचरतर साल पुराने विश्व की मानसिक्ता और वास्विक्ता पर आधारित है भारत का मानना है कि विएन सिकुरिटी काउंसिल में रिफॉर्म्स बहुत ही अनिवारिय है पर हमें अपने ब्रिक्स पार्टनर्स के समर्धन की अपेक्षा है युएन के अतिरिक्त कई अन्य अंतराष्ट्य संस्ताय भी वर्तबान वास्त्रिक्ताओं के अनुसार काम नहीं कर रहे है WTO, IMF, WHO जैसे institutions में भी सुधार होना चाहिए Excellencies, आतंकवाद आज विश्व के सामने सबसे बड़ी समस्या है हमें ये सुनिशित करना होगा कि आतंकवाद्यों को समर्थन और सहायता देने वाले देशों को भी दोशी ठहराए जाए और इस समस्या का संगठित तरीके से मुकाबला किया जाए हमें खुशी है कि रूश की अध्रिक्स्ता के दोरां ब्रिक्स काउंटर टर्रिजम स्ट्रेजी को अंतिम दूप रूप दे दिया गया है यह एक महत्वपूर उपलब्दी है और भारत इस कारे को अपनी अध्रिक्स्ता के दोरां और आगे बढ़ाएगा एक्सलेंसी कोवीड के बात की वैस्विक रीकवरी में ब्रिक्स एकॉनोमिस की एहम भूमिका होगी हमारे बीच वीश्वकी 42% 42% से अधिक आबादी बस्ती है और हमारे देश ग्लोबल एकॉनोमिके मुख्य एंजिन्ट में से है ब्रिक्स देशों के बीच आपसी व्यापार बढ़ाने का बहुत स्कोब है हमारे आपसी संस्ताय और सिस्टिम्स जैसे ब्रिक्स, इंटर बैंक कोपरेशन मेकनिजम, न्यू डेवलोप्मेंट बैंक, कंटिजेंट रिजर्व अर्रेजमेंट और कस्टम्स कोपरेशन आदी भी बैस्वीक रिकवरी में हमारे योगदान को इफेक्टिव बना सकते हैं भारत में हमने आत्म निर्भर भारत अभ्यान के तहट एक व्यापक रिफाम प्रोसेस शुरू किया है यह कैम्पेन इस विशे पर आधारी था है कि एक सेल्फ रिलाइंट और रेजिलियन भारत पोस्ट कोवीड अर्थेववस्ता के लिए फोर्स मल्टिप्रायर हो सकता है और ग्लोबल वेल्यू चेंज में एक मजबूत योगदान दे सकता है इसका उधारन हमने कोवीड के दोरान भी रेखा जब भारतिय फार्मा उद्योग की छमता के कारण हम 150 से अधिक देशों को आवशक दवाईयां भेज पाएं जैसा मैंने पहले भी कहा है हमारी वेक्सिन उत्वादन और डिलिवरिक शमता भी इस तरह मानवता के हीत में काम आएगी भारत और दक्षिन अफरिकाने हैं कोविड नाइटीन वेक्सिन उपचार तता जाँच समंधी इंट्रलेक्ट्वली प्रोपर्टी एग्रिमेंट्स में छूट दय जाने का प्रस्ताव रखा है हमें आशा है कि ब्रिक्स के अन्य देश भी इसका समर्थन करेंगे अपनी ब्रिक्स अध्रिक्सता के दोरान भारत डिजिटल हेल्थ और ट्रेडिशनल मेडिसिन में ब्रिक्स सहयोग बढ़ाने पर कारे करेगा इस मुश्किल वर्ष में भी रुशी अध्रिक्सता में पीपल टू पीपल रिस्तों को बढ़ाने के लिए कई इनिशेटिव दिए गए जैसे कि ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल और युवा वेग्यानिकों और युवा राजनिकों की बैठक है इसके लिए मैं राजप्रति पुतीन का हार्दिक अभिनदन करता हूँ एक्सलेंसीच 2021 में ब्रिक्स के पंदरा वर्ष पूरे हो जाएंगे पिछले सालों में हमारे बीच लिए गए विबिन निर्णों का मुल्यांकन करने के लिए हमारे शेर्पा एक रिपोर्ट बना सकते हैं 2021 में अपने अज़्ज़ता के दोरां हम ब्रिक्स के तीनों स्तंभों में इंट्रा ब्रिक्स सयोग को मजबूत करने का प्रैत्न करेंगे हम इंट्रा ब्रिक्स एक जूरता को बढ़ाने और इस उद्देश के लिए ठोज संस्तागत फ्रेमबर डेवलप करने का प्रयास करेंगे मैं फिर एक बार राश्प्रति पूतीन के सभी प्रयासों का अभिनंदन करते हुए मेरी बात को समाप्त करता हूँ धन्यवाद